दिल्ली सेवा विधेक को लेकर संसत से लेकर दिल्ली के राजनीति गल्यारों में हलचल मची हुई है इस बीच दिल्ली कॉंग्रिस नीता संदीब दिक्षित विधेक को लेकर अपनी पार्टी के रुक से अलग हटकर बायान दे रहे हैं दरसल संदीब दिक्षित ने इसे विध्यक का समर्थन करते वे कहा इस बिल का विरोध करना गलत होगा दरसल संदीब दिक्षित ने कहा ये विध्यक लोकसभा में पारित हो चुका है क्योंकि वहां सरकार के पास वहूमत है ये विद्धेहक राजसवा में पेश किया जाएगा हाला कि सरकार के पास यहां बहुमत नहीं है लेकिन लोगसवा की तरह अगर कुछ अन्य दल इस विद्धेहक का समर्थन करेंगे तो ये पारित हो जाएगा बताते हैं दिल्ली सेवा विद्धेहक को लेकर आमादमी पार्टी और कॉंग्रेस ने वेप जारी किया है राजसवा में पेश होने जा रहे इस बिल के लिए दोनों ही पार्टियों ने अपने अपने सांसदों को सदन में मौजूद रहने के निर्देश दिये हैं लोगसवा में पेश होने के बाद भारी हंगामे और विपक्ष के वॉक आउट के बाद ये बिल पास हो गया था लोगसवा के बाद ग्रह मंत्री अमिशा इस बिल को राजसवा में लाने जा रहे हैं बताते हैं दिल्ली अध्यदेश के आने के बाद से ही सीयम अरविन केजरिवाल ने देश के बिपक्षी पाटियों से समर्थन जुटाने की जद्दो जहेश शुरू कर दी थी केजरिवाल ने नितिश कुमार से लेकर स्टैलिन तक सबसे मुलाकात की थी ये बिल केजरिवाल और उनकी राजनीती के लिए काफी एहम माना जा रहा है